नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे crypto market के बारे में और crypto market के सेंटिमेंट्स के बारे में, क्योंकि आज के डेट अगर हम देखते हैं तो जो कॉइन मार्केट कैप का हाल है वो काफ़ी अच्छा दिखाई देता है और हर एक कॉइन जो है बुलिश की ओर जाता दिखाई दे रहा है। और इसी मार्केट में जो है सबसे बड़ा गड़बड़ जो है beginners करते हैं या फिर जो नए नए crypto लवर्स रहते हैं वे जो है इस मार्केट में गलती कर बैठते हैं। कई लोगों का फैसला सही भी साबित होता है, बट ऐसा कई लोग होते हैं जिनका फैसला जो है काफ़ी गलत साबित होता है। अब दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं टोटल मार्केट कैप की। अभी जो है टोटल मार्केट कैप 231 trillion का पहुंच चुका है इंडियन करेंसी में। आपने सही सुना, 231 trillion का मार्केट कैप टोटल हो चुका है। और अगर वहीं बात करें crypto के राजा मतलब बिटकॉइन की, तो उसने लगभग 67 लाख का प्राइस को टच कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बड़ा प्राइस जो है बिटकॉइन ने आज के डेट में हिट किया है। अगर सात दिन में देखोगे तो उसका जो बिटकॉइन का जो ग्राफ है ना, आपको सीधा ऐसे दिखाई देगा, सीधा ऊपर की ओर। वहीं अगर बात कर ले मेम कॉइन के राजा जिसको शिबा इनु बोलते हैं, तो इसका जो रेट है अभी सात दिनों में पचास परसेंट का ग्रोथ इसने भी हासिल किया है। तो अगर आप पूरा पूरी देखोगे ना तो अभी जो है हर एक कॉइन जो है आपको प्लस में दिखाई देगा। और यही एक समय होता है जब यूज़र को डिसाइड करना होता है कि वह crypto market में एंट्री मारे कि नहीं मारे, क्योंकि इसमें होता क्या है, मान के चलिए कि बिटकॉइन जो है 67 लाख का प्राइस को टच कर लिया है। अब जो नए कमर्स हैं वे देखेंगे हर एक कॉइन का प्राइस जो है चालीस परसेंट, पचास परसेंट, कोई कॉइन सौ परसेंट, कोई दो सौ परसेंट, ऐसा जो है ग्रोथ हासिल किया है। तो वे इस ग्रोथ को देख के क्या करते हैं कि हड़बड़ी में उनके अंदर एक वो आ जाता है क्या, फोमो। फोमो एक्चुअली में क्या होता है, फियर ऑफ मिसिंग आउट। अब इसी इफेक्ट के चलते लोग क्या करते हैं कि जो भी प्राइस में उनको कॉइन दिखाई दिया उसी प्राइस पर उस कॉइन को बाय कर लेते हैं। नतीजा क्या होता है इसका कि वह जो कॉइन है अपने पीक लेवल को टच कर लिया जाता है, जो भी उसका ऑल टाइम हाई है, अब वहाँ से जो है प्राइस करेक्शन करते हुए नीचे की ओर आना चालू होता है। तो सपोज करते हैं कि आपने जो है आज के डेट में शिबा इनु में या फिर किसी भी कॉइन में हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया और वो जो है आज के डेट का सबसे हाईएस्ट रेट था या फिर पिछले पाँच छः महीनों का हाईएस्ट रेट था। अब अगले दिन से आप अपना पोर्टफोलियो विजिट करना चालू करोगे तो क्या देखोगे कि जो आपका टोटल पोर्टफोलियो का वैल्यू है वो धीरे धीरे डिक्रीज हो रहा है। कैसे डिक्रीज होगा, हज़ार से आपका साढ़े नौ सौ होगा, फिर आपका नौ सौ होगा, आठ सौ, सात सौ, छः सौ, पाँच सौ, यहाँ तक कि साढ़े चार सौ तक भी जा सकता है। क्योंकि अभी crypto market जो है काफ़ी ज़्यादा लगभग पचास से साठ परसेंट जो है ग्रोथ पे है, अगर किसी भी कॉइन की हम बात कर लेते हैं तो। अब आप लोग क्या करेंगे, इसी चीज़ को देखते हुए आप किसको दोष देंगे, crypto इंडस्ट्री को या फिर crypto कॉइन को। तो क्या इसमें सही मायने में जो है दोष है वो crypto market का है? बिल्कुल नहीं, इसमें आपका जो है टोटल दोष है। क्यों?
देखो क्या होता है, आप जो है सबसे पहले एक फोमो इफेक्ट है उसके चक्कर में फंस गए, क्योंकि आपने जो एंट्री मारा वो सबसे घटिया पॉइंट था। क्यों घटिया पॉइंट था? आप देखो कोई कॉइन आज के डेट में मान चलते हैं कि दस रुपया था या फिर पाँच से छः महीना पहले भी दस रुपया था, बट आज जब मार्केट बुलिश है तो वो जो है बीस रुपया चला गया। अब आप उस कॉइन को देखते देखते क्या कर रहे हो, टाइम तो बर्बाद कर रहे हो। अब जब बीस रुपये पर कॉइन पहुंच गया तो आप बीस रुपये पे जो है उस कॉइन को बाय कर लिए। अब उस कॉइन का जो है हाईएस्ट प्राइस जो कि उस डेट में जाने वाला था या फिर किसी वजह से, क्योंकि कॉइन के पीछे जो है बहुत सारे जो है फोर्स होती है, अगर लोग बाय करते आते हैं तो जो कॉइन का रेट है बढ़ते आता है। अब आपने बीस रुपये बाय किया, अब वहाँ से जो है लोगों को लगा कि ये जो है मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट निकल चुका है, दस रुपये पर कॉइन मैं कमा रहा हूँ, तो वहाँ से लोग सेल करना चालू कर देंगे। अब वहाँ से जो है कॉइन का प्राइस गिरना चालू हो जाएगा और आपका जो पोर्टफोलियो हज़ार रुपये का था वो धीरे धीरे डिक्रीज होना चालू हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसा कभी ना करें, जब भी मार्केट जो है ग्रिड में पहुंच जाता है तो आपको जो है काफ़ी ध्यान से जो है इसमें इन्वेस्ट करना है। उसी कॉइन को चुने जो कि अभी जो है काफ़ी नीचे चल रहा है बाकी कॉइन्स के मुकाबले में, ताकि जब भी आप अगर लगा भी देते हैं तो आपका जो है ड्रास्टिकली लॉस वहाँ पर नहीं दिखाई दे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये जो वीडियो था crypto सेंटिमेंट्स के ऊपर और अभी के टाइम में मार्केट में इन्वेस्ट करना सही है कि नहीं है, ये जो है आपको मैं इसी वीडियो के माध्यम से क्लियर करना चाहता था। बाकी जो भी beginners हैं, crypto लवर्स हैं, आपको मैं बोलूँगा कि अभी जो है मार्केट काफ़ी जो है अप जा चुका है और जो भी कॉइन जो काफ़ी बड़ा ग्रोथ हासिल कर लिया उसमें आप इन्वेस्ट करने की गलती ना करें, क्योंकि कुछ दिनों के बाद आपका जो है पोर्टफोलियो काफ़ी जो है डिक्रीज होने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज का जो वीडियो था crypto market और crypto सेंटीमेंट से जुड़ा हुआ आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आप लाइक करते हो तो हमें जो अप्रिसिएशन मिलता है ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। और अगर ऐसे वीडियोस आपको फ्यूचर में चाहिए तो लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। सब्सक्राइब करते हैं दोस्तों तो बेल आइकॉन जरूर प्रेस करिए, अगर बेल आइकॉन प्रेस करेंगे तभी हमारा अपडेट आपको मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गौरव कुमार मेहता का नमस्कार स्वीकार कीजिए। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। और जब भी इन्वेस्ट कीजिए तो डिसीजन जो है वाइज लीजिए, दिमाग से सोचिए, लालच की मत सुनिए। चलिए बाय।